नमस्कार दोस्तों, हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। मैं PAL B Basnayat, director Tiens International and International Diamonds Network System की तरफ से आप सभी दोस्तों का आज के स्पेशल वेबिनार में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। Most welcome. दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं, टियांस इंटरनेशनल एक ग्लोबल कंपनी है जो साल उन्नीस सौ बानवे में शुरू हुई थी और आज दुनिया भर में लगभग दो सौ चौबीस देशों में और रीजन्स में सैंतालीस मिलियन लोग टियांस के साथ अपनी health, wealth, happiness and prosperity को बेटर कर रहे हैं। और ठीक आज से बाईस साल पहले मुझे भी टियांस के साथ जुड़ने का मौका मिला। आज मैं इतने कह सकता हूँ कि टियांस ने मेरी ज़िंदगी बदल दी। TIENS INDIA में जो टॉप सिक्स डायरेक्टर्स हैं उनमें से एक पोजीशन, ग्लोबली टियांस के जो टॉप हंड्रेड लीडर्स हैं उनमें शामिल होने का मौका, health, wealth, happiness, prosperity, name, fame, everything. बाईस साल में टियांस ने मुझे वो दिया जिसकी मैंने कभी कल्पना नहीं की। और उसके पीछे दोस्तों कुछ वजह, कुछ ऐसी वजहें हैं जिसको आज आप रिलेट कर सकते हैं मेरी इस ट्रेनिंग के माध्यम से, जो हम बोलते हैं the sign of leadership. अपने आप को लीडर मानना बहुत ज़रूरी है, अपने आप को लीडर समझना बहुत ज़रूरी है। आप लीडर हैं इस बिजनेस में, आप ना बॉस हैं ना ही आप फॉलोवर हैं, आप एक लीडर हैं। ट्रू लीडर की लीडरशिप के कुछ निशानियां होती हैं, कुछ साइन होते हैं। आज हम उसके बारे में बात करेंगे। और मैंने लिखा है आठ कुछ ऐसी क्वालिटीज जिसके ऊपर हम डिस्कस करेंगे आपसे, जिसमें से पहली क्वालिटी है दोस्तों स्ट्रॉन्ग कम्युनिकेशन। स्ट्रॉन्ग कम्युनिकेशन मतलब अगर आपके पास में लोगों को बात करने की, मैं कहता हूं इसको बात करने की तहजीब है, अगर आप लोगों के साथ में रिस्पेक्टफुली बात करते हैं, आपकी जुबान में मिठास है, आप कड़वी बातें नहीं करते हैं, नॉर्मली भी नहीं करते हैं, और खास निशानी है जब आप गुस्से में होते हो तब भी आप कड़वी बात नहीं करते हो, समझ लो चांदी ही चांदी, सोना ही सोना आपके पास।
हम ढूंढ रहे हैं बाहर जाके दुनिया में, उम्मीद कर रहे हैं दूसरों से, और बहुत बड़ी गड़बड़ तक कहाँ है, खुद में ही। तो मैंने भी सोचा कि अब ये बहुत दे दी ट्रेनिंग आपको, आप बहुत अच्छे लीडर हैं, बहुत अच्छा बिजनेस कर रहे हैं। मुझे पता है कि टियांस के बारे में तो आपसे बढ़िया कोई नहीं जानता है। टियांस बहुत अच्छे तरीके से आपको करना आता है, टियांस को कैसे आगे बढ़ाना है, टियांस को कैसे ऊपर ले जाना है, और बहुत अच्छा आप कर रहे हैं। रिकॉर्ड तोड़ बिजनेस, रिकॉर्ड तोड़ बोनस, बड़ी बड़ी अचीवमेंट है। बट इस पैनल के माध्यम से मैंने भी सोचा है कि मैं कुछ ऐसी बातें करूं जो मैंने पिछले 22 साल में फील की, जिसके ऊपर मैंने अपने आप को डालने की कोशिश की। कोशिश इसलिए मैं कहता हूं कि आज भी मैं अपने आप को ये नहीं सोचता हूं कि मैं बिल्कुल सर्वगुण संपन्न हूं, नहीं। मुझसे भी कभी-कभी मैं भी महसूस करता हूं, इवन इस पैनल में आप भी महसूस करते होंगे, कभी-कभी मैं भी मूड में होता हूं, मैं भी थोड़ा सा एक्स्ट्रा बोल देता हूं जो मैं बाद में महसूस करता हूं, क्योंकि यही क्वालिटी आपको आगे ले जाती है, यही क्वालिटी ऊपर ले जाती है। जब आप एक्सेप्ट करते हो कि हाँ मैंने मिस्टेक की, मुझसे गलती हो रही है, मुझे इसको ठीक करना है। There is always the chance of improvement, always मतलब जब तक आप जिंदा हैं। Nobody is perfect. ये फीलिंग अपने बारे में, अपने बारे में गलत फहमी नहीं कि मैं लीडर बोल दिया इसका मतलब ये होगा कि हम बड़े, हम तो बड़े लीडर हो गए। लीडर समझना है, बट फिर अपने आप को चेक करना है, क्या वो जो लीडरशिप वाली क्वालिटी है, अरे है कि नहीं है? क्योंकि आप बोलोगे मैं लीडर हूं, लोग पागल थोड़ी हैं, लोग खाना खाते हैं, लोग घास थोड़ी खाते हैं। समझो बात को, बोलने से नहीं होता I am a leader. The sign of leadership must be there, जिसमें पहला क्या है? Good communication, better communication, good, better, best. अपनी कम्युनिकेशन को better and better and better, best to best, अच्छे से अच्छे करने की कला क्या है? इन लोगों से रिस्पेक्टफुली बात कीजिए, अदब से बात कीजिए। कोई अगर नीचता दिखाए, कोई अपने आप को मीन चीप हो जाए, उसके लेवल पे नहीं उतरना है। मतलब अपना लेवल मेंटेन रखना है हर हालत में, अपना टेम्परामेंट जो है हमेशा मेंटेन रखना है, क्योंकि परिस्थितियां, लोग ऐसे होते हैं या ऐसी बनती हैं जहां आपका कम्युनिकेशन ट्रैक से बाहर चला जाता है।
और जब आपने अच्छे अच्छे लोगों को, अच्छी अच्छी घटनाओं को काबू करना सीख लिया, समझ लो मामला सेट होना शुरू। और ये हैबिट है दोस्तों, हैबिट ये एकदम नहीं डेवलप होती है, इसको टाइम लगता है। जिनकी आदत में है वो बहुत खुशनसीब हैं। मैं ये कह सकता हूं कि वो बहुत कुछ कर रहे होंगे जिंदगी में, इफेक्ट है। इस दुनिया में जो शक्ति है दोस्तों वो कम्युनिकेशन में है। चाय वाले भी प्रधानमंत्री बन गए, एक की बात नहीं है, पूरी दुनिया में ना जाने कितने लोग हैं जिन्होंने स्कूल में फॉर्मल एजुकेशन नहीं ली है, लेकिन जिंदगी में वो ना टॉप पे हैं, टॉप। अनगिनत लोग, गिनती नहीं है। क्यों? क्योंकि उनका क्या बोलते हैं आप हिंदी में, वार्तालाप करना आती है, बातें करनी आती हैं। सिंपल शब्दों में बोला जाए तो बातें करनी आती हैं। हमें लगता है जो गप्पे मारते हैं ना, इधर उधर की करते हैं, उसी को बातें करना बोलते हैं। नहीं, वो गप्पे हैं, टाइम वेस्ट है। कभी कभी टाइम वेस्ट भी होता है, कभी कभी बहुत कुछ वेस्ट होता है। तो दोस्तों आपको बातें करनी सीखनी है। अगर आप वाकई में ही ज्यादा कामयाब नहीं हो पाए हैं अभी तक, उसका नंबर वन रीजन होगा कि आपकी कम्युनिकेशन में गड़बड़ है। But it must be sincere and honest communication. आप झूठ से लोगों को कुछ दिन तक इंप्रेस कर सकते हैं, कुछ महीनों तक इंप्रेस कर सकते हैं, इवन एक दो साल, दो चार साल भी कन्विंस कर सकते हैं, मतलब इंप्रेस कर सकते हैं। लेकिन जिस दिन पर्दाफाश होता है सच का, तो फिर धरी की धरी रह जाती चीजें। तो जब आप कम्युनिकेट करते हैं, आप ये कहते हो कि मैं लीडर हूं, you must follow the code of ethics. Ethics जानते हैं, मॉरल वैल्यू जानते हैं आप, दैट इज मस्ट, क्योंकि लॉन्ग टर्म के लिए बहुत जरूरी है। जो एग्जाम्पल आपने सेट किया वही आपकी टीम करने वाली। अगर आप सिर्फ कागज के फूल से चाहते हो ना कि फूलों की फीलिंग लें, तो वो नकली फूल, नकली खुशबू कुछ दिन तक काम कर सकती है, कुछ टाइम तक कर सकती है, बट लॉन्ग टर्म में नहीं। और जो असली फूल होते हैं दोस्तों, वो तो हर रोज नए डालने पड़ते हैं, पुराने तो मुरझा ही जाते हैं। तो ये जो नए नए हर रोज आपको अपने अंदर, अगर आप चाहते हो हर रोज नेचुरल खुशबू आए, इसका मतलब it is a everyday job. हर रोज हमें अपने आप को बेटर करना है, इंप्रूव करना है।
और सबसे बड़ी क्वालिटी होती है दोस्तों कम्युनिकेशन में, जितना आप सुनोगे, जितना आप सुनोगे उतना अच्छा बोलोगे। मुझे बहुत खुशी होती है यहाँ आकर बहुत सारे लीडर पैनल में जब कहते हैं ना कि सर हम जब लोगों से बात करते हैं और जब हम लोगों को जवाब देते हैं ना, तो हमारे से ना जवाब निकल जाता है और हमें नहीं समझ आता है कि जवाब निकलता कैसे है। तो हम महसूस करते हैं कि यहाँ हम सुनते रहते हैं आप लोगों की बातें, लीडर्स की स्पीच को, उन्हीं में से कोई ना कोई बात हम बोल देते हैं और लोग उससे इंप्रेस हो जाते हैं, कन्विंस हो जाते हैं और आपकी बल्ले बल्ले हो जाती है। उनको लगता है यार इतने समझदार हैं ये। मैं आपको बताना चाहूंगा, मैं किताबें पढ़ा करता था, किताबों की बातें मैं लोगों से किया करता था, लोग बड़े इंप्रेस होते थे, यार क्या बात है भाई साहब, बड़ा यार जबरदस्त आपके पास नॉलेज है। अब उनको ये थोड़ी पता कि भाई मैं तो किताबें पढ़ी थी, किताबें पढ़ी हुई बातें मैं करता था, लेकिन इंप्रेशन तो जमा ना। क्यों जमा? क्योंकि पढ़ी थी। कई बार हमने जो सुनी होती हैं दोस्तों, वो बातें हम करते हैं। क्यों? जब सुना था तो हम भी इंप्रेस हो गए थे, हमें भी अच्छा लगा था। वही एग्जाम्पल हमने क्या किया, बताना शुरू कर दिया। इफेक्ट आएगा कि नहीं आएगा, कुछ पूछना अपने आप से। आपको मजा आया ना जिस चीज से, क्या लगता है औरों को मजा नहीं आएगा? आएगा। और जो इंसान ये दिखावा करता नहीं, उसको मजा नहीं आया, यकीन करना ऐसा कोई मीटर नहीं बना दुनिया में। नहीं तो वो मीटर लगाते तुरंत पता लग जाता आपको, मजा तो इसको आया है लेकिन ये नकली है, ये जानबूझ के ना एक्सेप्ट नहीं कर रहा है ये। भाई मीठा तो मीठा ही होता है ना, आपने खाया मीठा लगा, सामने वाले को पूछो कैसा लगा, वो बोले कि पता ही नहीं चला। ऐसा हो सकता है उसको पता ना चले, लेकिन उसको बोलना नहीं है कि मीठा है भाई साहब, क्या कर लोगे आप उसका। कम्युनिकेशन का जो पावरफुल चीज है वो है सुनना। आप रात को वेबिनार में आते हो सुनिए, अपने सीनियर से बातें करते हो वो समझाते हैं उनको सुनिए। जब वो बातें सुनोगे, जब आपका नंबर लगेगा ना बताने का, बोलने का, वही बातें घूम फिर के जा रही होंगी और वही इम्पैक्ट पड़ रहा होगा जो आपके ऊपर पड़ा था। आप मोटिवेट हो गए, आप इंस्पायर्ड हो गए, आप फायर्ड अप हो गए, आपकी टीम भी ऐसी होएगी, आपके जो लोग हैं, आपके प्रोस्पेक्ट हैं, वो भी ऐसे होंगे। और सबसे बड़ी बात जो हमें भगवान ने जिस तरह का दिया है ना, ये स्ट्रक्चर बॉडी, दो कान हैं एक मुंह है। इसका मतलब क्या है? सुनना ज्यादा है, बोलना उससे कम है। जितना बोलना है उससे ज्यादा सुनना है। बोलना नहीं है इसका मतलब ये नहीं है, कुछ लोग बोलते हैं कम बोलना है, क्यों बोलना है कम? अरे ज्यादा बोलना है लेकिन उससे भी ज्यादा सुनना है।
बोलो, ज्यादा लोगों से मिलेंगे तो ज्यादा बोलना पड़ेगा। ज्यादा बोलने से, ज्यादा लोगों से मिलने से क्या होगा, आपका प्रोस्पेक्टिंग ज्यादा होएंगी, मीटिंगें ज्यादा होंगी, डेमो ज्यादा होंगे, लोग ज्यादा जुड़ेंगे, बिजनेस ज्यादा जनरेट होगा, आपके प्रोडक्ट के ऑफर मिलेंगे, सौ बीवी, दो सौ बीवी, चार सौ बीवी, Goa tour, Dubai Abu Dhabi के टूर, कार फंड, सब कुछ मिलेगा उसमें। क्यों? क्योंकि आप ज्यादा लोगों से मिल रहे हो, बातें कर रहे हो, बोल रहे हो। बट जितने ज्यादा स्पीड से आप बोल रहे हो, इससे भी ज्यादा आपको क्या करना है दोस्तों, सुनना है, सुनना है। एक नेक्स्ट लेवल की बात करूं मैं, अगर आप अपनी कम्युनिकेशन को बेटर करना चाहते हैं, अगर आपको पढ़ना अच्छा लगता है तो सोने पे सुहागा है। आप बोलो कि सर टाइम की दिक्कत है, ये वो दिक्कत है, कोई बात नहीं, सुन तो सकते हैं ना आप। खाना खा रहे हो तब सुन सकते हो, खाना बना रहे हो तब सुन सकते हो, और काम धाम कर रहे हो तब सुन सकते हो, राह चलते हुए सुन सकते हो। मतलब जब मौका मिले। मुझे पढ़ने का शौक था, लगभग तीन लाख रुपए से भी ज्यादा की बुक्स हैं मेरे पास, मोर देन थ्री लाख रुपीज। इतनी बड़ी लाइब्रेरी मैंने बना दी। क्यों बनाई? कि मुझे पढ़ने का बड़ा शौक था। मैं जब भी मौका मिलता था, जहां भी एयरपोर्ट पे गया, बस स्टैंड पे गया, जहां भी मौका मिला, मैं एकदम अकेले, मेरे को औरों से बात करने से अच्छा मैं सोचता था मैं पढ़ूं। मैंने बुक पढ़ता था, उसके नेक्स्ट चैप्टर, इतने चैप्टर पढ़ लिए, फिनिश करनी है किताब, टारगेट बना के। वाई? क्योंकि मुझे अच्छा लगता था। अगर आप पढ़ने की रुचि रखते हो और भी अच्छी बात है, लेकिन किसी वजह से अगर पढ़ने का मामला थोड़ा टाइट है तो क्या करिए आप, सुनिए। सुनने में जादू है। जितना अच्छा सुनोगे, जितने कामयाब लोगों को सुनोगे, जितने वेबिनार सुनोगे, उतने आपके अंदर जो है ना पावर आएगी, ताकत, शक्ति। तो ये पहला था, आपको ऑनेस्ट होना है अपने कम्युनिकेशन में। नंबर टू, बी ऑनेस्ट। ये जो फाउंडेशन है दोस्तों इस बिजनेस में। कभी-कभी होता ना कि आप झूठ बोल देते हो, आपको लगता है बस अभी एक बार बोलना झूठ, बस फिलहाल मेरा काम हो जाए, मैं दुबई चली जाऊं या मैं गोवा चली जाऊं या मेरे बीसीएम आ जाए, बात की बाद में निपटेंगे। यकीन करना, जिसको चोरी की आदत पड़ गई ना, वो बाद में बड़ा चोर बन जाता है। आप समझ गए? गलत हैबिट गलत ही रहेगी, जरूरी नहीं है। बी ऑनेस्ट। जब आप लोगों से अप्रोच करते हो, हमारे प्रोडक्ट कितने जबरदस्त हैं, अगर किसी प्रोडक्ट में चार क्वालिटी भी है ना, जितने हम पैसे ले रहे हैं ना लोगों से, उससे कईयों गुना ज्यादा उसकी वैल्यू है। लोग शराब पीते हैं, शराबों की बोतल, मैं जाता हूं एयरपोर्ट में, मैं देखता हूं वहां पर हजार रुपए की बोतल, दो हजार की, पांच हजार रुपए की बोतल, एक बोतल पांच हजार की, एक बोतल आठ हजार की, एक बोतल दस हजार की, पंद्रह हजार की, बीस हजार की, पच्चीस पच्चीस, तीस तीस, चालीस चालीस, पचास पचास हजार रुपए की एक एक बोतल शराब की है। और एयरपोर्ट जैसी जगह, कितनी महंगी जगह है, वहां पे बिकती है लाइन लगा के। आ रहे हैं वो खरीद रहे हैं, जा रहे हैं तो खरीद रहे हैं। सोचो, तंबाकू है, इसके अलावा ना जाने कितने घटिया चीजें हैं जो लोग यूज करते हैं, जिससे शरीर को नुकसान ही नुकसान है। वो बिक रही है मार्केट में, बिकती है, लोग लेते हैं। दोस्तों, ऐसी ऐसी चीजें बिकती हैं जो हमारे शरीर के लिए, हमारे परिवार के लिए, हमारे समाज के लिए, हमारे देश के लिए नुकसानदायक है। उसको भी दुनिया बेच रही है, दुनिया का माल बिक रहा है, खरीदने वाले भी है, बेचने वाले भी। मैं ये कहता हूं कि यहाँ वो भी हैं आतंकवादी बोलते हैं जिनको आप, टेररिस्ट, जो मानव बम बन जाते हैं। मानव बम मतलब बम बटन दबाया, शहीद, खत्म, फिनिश, मर जाते हैं, मरने के लिए तैयार बैठे हैं। क्यों? यहां तो जिंदगी जीने के लिए काम करना है। लोग इतने ब्रेन से, ब्रेन जिन लोगों का इतना ब्रेन वॉश है, मेंटली इतना ज्यादा वो प्रिपेयर्ड हैं कि मरने के लिए लोग तैयार हो जाते हैं। तो मैं कहता हूं कि अगर कंडीशनिंग ऑफ माइंड की जाए, अपने दिमाग की कंडीशनिंग की जाए, मतलब बार बार अपने अंदर थॉट डाला जाए कि एक शानदार जिंदगी जीनी है, एक अल्टीमेट जिंदगी जीनी है, टॉप लेवल पे जाना है, अपने अपने परिवार की जिंदगी को और बेहतरीन करना है, ऑनेस्टी के साथ रहना है, ईमानदारी के साथ आगे बढ़ना है मुझे, और हमेशा मुझे इंप्रूवमेंट करना है। मैं परफेक्ट नहीं हूं, मैं बेटर हो रहा हूं, बेटर वर्जन बन रहा हूं मैं। पिछले साल से ज्यादा अच्छा हो गया इस साल, अगले साल और अच्छे हो जाएंगे, उससे अगले साल और अच्छे हो जाएंगे। हर तरीके से, मन से, वचन से, कर्म से, इनकम से, लाइफस्टाइल से। कोई रातों रात कोई चमत्कार होने वाली चीज कहीं भी नहीं है दुनिया में। तो कहने का मतलब एक दोस्तों, जब लोग इतने सारी चीजें बेच रहे हैं, दुनिया यूज कर रही है, आपके पास है हेल्थ केयर के प्रोडक्ट। इस दुनिया की जो पहली दौलत है वो हेल्थ है। स्वस्थ अगर सही नहीं है, आप पास गाड़ी है, बंगला है, करोड़ों रुपए पड़े हुए हैं, सब मिट्टी है, मिट्टी। रिश्तेदार, परिवार, बीबी, बच्चे, पति, सब जीरो है, मिट्टी है, कोई वैल्यू नहीं है। अगर आपकी सेहत ठीक नहीं है, सब कुछ मिट्टी है। इसका मतलब हेल्थ इतनी इंपॉर्टेंट चीज है इस दुनिया में। हेल्थ का मतलब है एक का जीरो, एक होता है ना वन, वन फिगर में जीरो है। जैसे मान लो पैसा, दौलत, एक एक जीरो लगाते जाओ, गाड़ी, बंगला, कोठियां, प्लॉट, है ना, बैंकों में पैसे, पता नहीं क्या क्या कर रखे आपने, जीरो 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 जीरो, बहुत सारी जीरो लगी हुई है। लेकिन अगर उसके आगे जो एक है ना, अगर एक लग जाए तो उस जीरो की वैल्यू बन जाती है। अब सपोज करो वो एक हटा दो आप, उन जीरो की कोई वैल्यू है नहीं है। सेम चीज है हमारी सेहत के बारे में, और हम सब लोग प्राउड मेंबर हैं तियांस इंटरनेशनल के, इस इंडस्ट्री के, हेल्थ केयर इंडस्ट्री के, वेलनेस इंडस्ट्री के, कि हम हेल्थ वाले प्रोडक्ट को लेकर निकले हैं घर से। हमारे हाथ में जो है ना वो वाकई में खजाना है। हम खजाना बांटने के लिए निकले हैं। हमारा किसी से कोई कंपटीशन नहीं है। मेरा कंपटीशन किसी से नहीं है दुनिया में। मेरा कंपटीशन अगर है तो मेरा खुद से है। अगर मैं किसी और से कंपैरिजन खुद का करता हूं तो मैं अपनी इंसल्ट करता हूं। आप भी किसी से कंपैरिजन करते हो अपना तो आप अपनी इंसल्ट करते हो। No need to compare yourself with anyone. Nobody has right. ना आपको है ना किसी और को है, और किसी और को हो, हो ना हो उसे क्या फर्क पड़ता है, आपको नहीं है। क्योंकि अगर आप अपने बारे में कैसी धारणा रखते हो, तो आप अपने बारे में इतनी बेहतरीन इंडस्ट्री में हैं और इसमें अगर आप ऑनेस्टी से काम कर रहे हो, अपने आप को इंप्रूव करना है, इस नियत के साथ काम कर रहे हो, और साथ में जो पैशन है, क्या है कि अपनी भी बदलनी है और अपने साथ वाले लोगों की भी बदलनी है। अगर ये क्वालिटी आ गई आपकी, ये दूसरी क्वालिटी है दोस्त, सेकंड क्वालिटी। सेकंड क्वालिटी है कि आपने अपने आप को इंप्रूव करना है। Self improvement is must. Communication भी बेटर एंड बेटर होंगी धीरे धीरे, एकदम नहीं होंगी। जिस समाज से आए हैं, जिस इलाके से, जिस घर में रहते थे हम, जिस मोहल्ले में रहते हैं ना, कईयों को, बच्चों को बचपन में बढ़िया बढ़िया गाली देनी आ जाती है। बढ़िया तो नहीं होती है, घटिया घटिया गालियाँ। उनका मुंह बाद में निकलता है, पहले गालियां निकलती हैं। और कुछ इलाके ऐसे होते हैं, बच्चों को तो छोड़ दो, बड़े बड़े को नहीं आती है गालियां। पता क्यों? क्यों ऐसी जगह में उठे बैठे हैं, ऐसा संस्कार है घर के अंदर, माहौल ही है, उनको आता ही नहीं है। बड़े बड़ों को नहीं निकलता है। बोले बुढ़े हो गए भाई साहब, आपको गाली देनी नहीं आती है। कोई बोले ना ढंग की गाली तो दो एक दो, बोला यार ना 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 मैं नहीं दे सकता। और एक ऐसा है कि पैदाइशी, बाद में बोलते हैं, पहले गालियां निकलती है दो चार, है ना। क्यों भाई? जिस जगह से निकले हैं ना, उस आसपास में मोहल्ले में क्या होता है, माहौल क्या है, सेम चीज है दोस्तों। अगर वहां से बदलना होगा तो इतना आसान थोड़ी होगा। हम तो छोड़ दीजिए, मुझे तो छोड़ दो, बड़े बड़े फन्ने खां भी आ जाए ना, वो नहीं बदल सकते हैं, टाइम लगेगा। हाँ, मैंने कहा ना, सुनने की क्वालिटी अगर आप में होगी, डेफिनेटली जिंदगी बदलेगी। कोई आपको रोक ही नहीं सकता दुनिया में कामयाब होने से, क्योंकि आपने अपनी क्वालिटी को अच्छा कर लिया है, कम्युनिकेशन को अच्छा किया, और फिर आपने अपने ऊपर काम करना शुरू किया, खुद पर काम करना शुरू किया। क्या था खुद पर काम करना? सेल्फ इंप्रूवमेंट, जिसमें आपने अपने आप को ऑनेस्ट रखा, अपने आप को पैशनेट रखा। ये दो काम हो गए। तीसरा काम है दोस्तों लीडरशिप का, वह आपको इंस्पायर करना है। इस बिजनेस में अगर आप कामयाब होना चाहते हैं, अकेले अपने दम पे नहीं हो सकते हैं आप। आपको टीम चाहिए, आपको लोग चाहिए। आपकी जो टीम है, जो आपके लोग हैं, वो आपसे इंस्पायर होंगे। और इंस्पायर करने के लिए जादू का काम करता है ड्रीम्स, सपने। जब आप ड्रीम लेते हो, आप ड्रीम करते हो, सपने देखते हो, सपनों की बातें करते हो, मैं अभी गोवा जाऊंगी, गोवा के लिए भाग रही हूं। अपनी टीम को आप बोल रहे हो मैं गोवा के लिए काम कर रही हूं, मैं गोवा जाना है मुझे। आपकी टीम में आग लगनी ही लगनी है। आप चीख रहे हो मुझे तो दुबई अबू धाबी जाना ही जाना है, आपकी टीम में आग लगनी ही लगनी है। पता क्यों?
आप बोल नहीं रहे हो, आप कर रहे हो। इंस्पायर कब होते हैं लोग? जब आपके रिजल्ट होते हैं। रिजल्ट खाली बातें करने से लोग बोलते हैं अच्छा बेटा हमारे लिए है ये सारी बातें, अपने ऊपर लागू नहीं होती क्या? You have to show by action. आपको एक्शन से शो करना पड़ेगा, तब लोग आपसे इंस्पायर होंगे। आपको अप्रोचेबल होना पड़ेगा लोगों के साथ में। लोग आपको फोन करते हैं, फोन ही नहीं उठाते हो। आपको लोग फोन करते हैं चार बार, तब जाके आप उठाते हो। कॉल बैक तो आप कभी करते ही नहीं हो। क्या होगा? मतलब अप्रोचेबल नहीं हो आप। ए, क्या लगता है क्या आप लीडर हो? खाली ये बोलने से हम लीडर हैं, काहे के लीडर हैं? लीडर ऐसे नहीं होते हैं। लीडर वो होते हैं, सबसे पहले तो उठाते हैं फोन। वो ये नहीं दिखाते हैं मैं तो DIRECTOR हूं, मैं क्यों, मैं तो बड़ा बिजी रहता हूं। यकीन करना 99.9% कॉल्स मैं अटेंड करता हूं, 99.9%। हाँ, मैं कोई बिल्कुल वाकई में ऐसी जगह पे हूं जहां के या जहां बनता नहीं है फोन उठाना, फोन उठाना ही मतलब उस जगह का बेइज्जती करना हो गया, इसलिए मैं वहां अवॉइड कर सकता हूं। अदरवाइज मैं ये नहीं शो करता हूं कि मैं तो बहुत बिजी हूं, मैं कॉल बैक करके दिखाऊंगा लोगों को, ताकि लोगों को लगे कि देखो जी बिजी होंगे शायद सर, मीटिंग कर रहे होंगे। ओ, भाई मीटिंग हो रही होगी तो नहीं उठाएंगे, कोई बात नहीं, बट कॉल बैक करना फिर आपका धर्म है। जब आप लोगों को इंस्पायर कर सकते हो कि लोग भी आपके जैसे व्यवहार करना शुरू कर देंगे। और आप बताओ, जब ऐसा फाउंडेशन आपका होगा, आपकी टीम का होगा, तो आप ऊपर जाओगे कि नहीं जाओगे? आपको कोई रोक सकता है क्या जीवन में कामयाब होने से? आपकी टीम बनेगी कि नहीं बनेगी? आपकी टीम आगे बढ़ेंगी कि नहीं बढ़ेंगी? क्योंकि माहौल वहां पर चालाकी का नहीं है, क्योंकि कोई इंसान इतना बिजी नहीं है। इंसान बिजी सिर्फ उस आदमी के लिए होता है जो उसके लिए इंपॉर्टेंट नहीं होता है। जो इंसान इंपॉर्टेंट होता है ना, उसके लिए कोई इंसान कभी बिजी नहीं होता है। वो कितना ही बिजी हो, अगर इंपॉर्टेंट है तो उसके लिए टाइम निकालता है, चाहे वो फोन की बात हो, चाहे कम्युनिकेशन की बात हो, किसी भी स्वरूप में। बट बात है, टॉपिक है इंस्पायर करने का। इंस्पायर करना चाहते हो बाय एक्शन, उसमें एक्सेसिबल होना है। अपनी टीम को आपने अप्रोच करने वाला बनना है। ऐसा ना लगे लोगों को भाई साहब ये नहीं मिलते, ढूंढना पड़ता है इनको, राइट। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप इंस्पायर करने वाले लीडर बन रहे हैं। आपके अंदर जो साइन है लीडरशिप की, वो इंस्पायर करने की। आप जो देते हैं ना, गिव एंड फॉरगेट, जो आप करते हो, आपकी ये भावना आती है ना कि मैं आपके लिए कर रहा हूं, ये भावना बड़ी खतरनाक है। मैंने आपके लिए इतना कुछ किया, ये भावना ही खतरनाक है, डेंजरस। आपके बस का होता तो सबसे पहले, मेरे बस का होता मैं सबसे पहले DIRECTOR किसको बनाता, सोचो आप। अगर मेरे बस का होता, मैं आज बोलूँ ना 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 मैं बना रहा हूँ गोल्ड लाइन और DIRECTOR, तो आप खुद सोचिए कि मैं DIRECTOR किसको बनाता सबसे पहले। सबसे पहले DIRECTOR बनाता मैं अपने बच्चे को, अपनी वाइफ को, अपने भाइयों को, भतीजों को, बहन को, भांजों को, भांजियों को, है ना। ये तो बड़े क्लोज वाले होते हैं ना। नहीं, मैं नहीं बना सकता हूं किसी को, कोई नहीं बना सकता किसी को। बनता वही है जिसको बनना है, जिसने ठान लिया है कि मुझे बनना है, और फिर वो ऐसे लोगों के सबमिशन में आ जाता है, ऐसे माहौल में आ जाता है जहां पर लोग जब करते हैं तो वो जताते नहीं हैं, वो अपना फर्ज समझ के करते हैं। जब आपके नेचर में ये चीज आएगी तो आप अपनी टीम को इंस्पायर कर रहे हैं। जो हम करते हैं दोस्तों, ये हमारा फर्ज है, ये फर्ज निभाना है आपको, इसको फर्ज समझिए आप, क्योंकि जितना हम कर रहे हैं that is like a drop in ocean. समुद्र में एक ड्रॉप होती है ना, इसका रोल इतना है। मेरे इतने करने से अगर सबका होना होता तो हो जाता ना, नहीं। यस, किसी भी समुद्र में उस ओशियन का, उस बूंद का रोल रहता है, क्योंकि हर बूंद की वजह से वो सागर बनता है, वो समुद्र बनता है। बूंद बूंद से सागर बनता है, कहते हैं ना। बट बूंद को ये गलतफहमी नहीं होनी चाहिए कि मेरी वजह से सागर बनता है, और सागर का ये फीलिंग नहीं आनी चाहिए कि एक बूंद से क्या फर्क पड़ता है। अरे वो एक एक बूंद ने तो आपको सागर बनाया है। मतलब दोनों को गिव एंड एक्सपेक्ट नथिंग। जो हम मेहनत करते हैं अपने साथ में, अपनी टीम के साथ में, जिसकी वजह से हमारी ग्रोथ होती है, हम आगे बढ़ते हैं। जब हम ऐसा करते हैं तो हम अपनी टीम को इंस्पायर करते हैं, मोटिवेट करते हैं, और टीमें चमत्कार करती है। तो क्या आप लोगों को इंस्पायर करते हैं अपने एक्शन से? ये था पॉइंट नंबर तीन।
पॉइंट नंबर तीन, अब पॉइंट नंबर चार की बात करता हूं मैं आज, अकाउंटेबिलिटी, अकाउंटेबल होना। आप जब तक अकाउंटेबल नहीं है अपने व्यवहार में और अपनी इंटेंशन में, जो आप लोगों से बात करते हो ना कि मिलके काम करेंगे, और ये बोल के आप लोगों को अपने साथ जोड़ते भी हो। लोग क्यों जुड़ते हैं आपके साथ? क्योंकि आप लोगों को बोलते हो मिलके काम करेंगे, मैं आपको सपोर्ट करूंगी, मैं आपको सपोर्ट करूंगा, मैं आपको गाइड करूंगा, मैं आपकी मदद करूंगा, मैं आपको सिखाऊंगा। और एक बार सीख लिया, पूरी जिंदगी आप इस काम को कर सकते हैं। जब आप ये बोलते हैं ना, दैट इज योर अकाउंटेबिलिटी. आपको ये बात समझना है कि are you accountable in your behaviour and are you accountable in your intention. ये बोलने से और प्रैक्टिकली करने से। जब आप फील्ड में जाते हो, अलग अलग रीजन में आपने टीमें बिल्ड की हैं। जब मैं छोटा था, मतलब स्मॉल लेवल पे मैं था या आप हो या कोई भी हो, स्मॉल लेवल पे सारे काम करने पड़ते हैं। मैं अलग अलग सेशन में ये बात कहता आया हूँ। एक दुकानदार जब छोटी सी दुकान खोलता है ना, चाहे वो टाटा हो, बिरला या अंबानी रहे हों, उन्होंने छोटी सी जब दुकान खोली थी तो उस दुकान में वो पानी भी खुद पीते थे, चाय भी खुद लेके आते थे, गिलास भी खुद धोते थे, झाड़ू भी खुद मारते थे, शटर नीचे ऊपर भी खुद ही करते थे। वो वो उस टाइम अंबानी नहीं थे। हर अंबानी, हर टाटा बिरला जो है ना, जीरो से आए ऊपर। हम आप लोगों के साथ भी यही है कि शुरुआत में सारे काम करने पड़ते हैं और करने चाहिए। जब आपने किया हो तभी आप किसी को बोल सकते हो। आपने खुद किया ही नहीं होगा तो आप कभी भी किसी को इंस्पायर नहीं कर सकते हो, कभी किसी को डुप्लीकेट नहीं कर सकते हो। तो जो आपने लोगों से बातें की हैं उसके प्रति अकाउंटेबल होना, आपने किसी को टाइम दिया उस टाइम पे पहुंचना। आपने टाइम दिया सुबह दस बजे का और शाम को पहुंच रहे छह बजे, वो दस बंदे लेके बैठा था बेचारा, पता चला मीटिंग फेल हो गई। क्यों फेल हो गई? क्योंकि आपने कमिटमेंट किया था, निभाया नहीं। आप कोई भी चीज है, आपने लोगों से पैसे लिए, तुरंत कंपनी में जमा कराते, तुरंत सामान वहां से निकलता, दूसरे तीसरे चौथे दिन या पांचवें दिन आप तक पहुंच जाता सामान। लेकिन वो टाइम से अगर पैसा वहां जमा नहीं हुआ, क्यों? क्योंकि आपने बोला कल कर लेंगे, कल पता चला कुछ और प्रॉब्लम आ गई, परसों कर लेंगे। नहीं, you must be accountable for your action. आपकी टीम आपसे कॉन्फिडेंस लेती है, कॉन्फिडेंस नाम की चीज। जब आप अकाउंटेबल होते हैं ना, आपकी टीम में कॉन्फिडेंस आता है।
उनकी फीलिंग जो है ना एक अलग लेवल पे जाती है। उनका माइंडसेट आपको लेकर जबरदस्त होता है। जब लीडर्स को ये पता होता है कि मेरा सीनियर कितना सिंसियर है, कितना ऑनेस्ट है, है ना, और मेरे लिए जो बोला है वो कर देता है, क्या होता है दोस्तों, आपकी टीम में ना एक अलग लेवल का कॉन्फिडेंस ला जाता है। आपकी टीम को फीलिंग आती है कि यस, जो इन्होंने कहा था कि मिल के झंडे गाड़ेंगे, वाकई में हम मिल के झंडे गाड़ेंगे। जब आपके लीडर आपके साथ में अकाउंटेबल होते हैं, आपको बोला कि हम सेमिनार कर रहे हैं, गेट टुगेदर कर रहे हैं, मीटिंग कर रहे हैं, वेबिनार में हम आ रहे हैं, मतलब आपने कोई भी ऐसा इलाका नहीं छोड़ रखा है जहां पर आप लीड नहीं कर रहे हो। ये लीडर की निशानी है दोस्तों, साइन ऑफ लीडरशिप। चौथे क्या थी? अकाउंटेबिलिटी। अगर आप इस तरीके से अपना रोल निभा रहे हो ना, क्या आपकी टीम आग लगाएगी कि नहीं लगाएगी? आपकी टीम मल्टीप्लाई होगी कि नहीं होगी? कोई रोक ही नहीं सकता। आपकी टीम की ग्रोथ को कोई रोक ही नहीं सकता है, क्योंकि आपने एक ऐसा बेंचमार्क सेट कर दिया है। और कब तक, यकीन करना, जब तक आपकी एक अच्छी सी टीम नहीं बिल्ड होती है कि तब तक अगर आपने अपने आप को ना अप रखा, हर हालात में अपने आप को अपने अप रखा, मुश्किल होता है। तीस के तीस दिन आना मुश्किल है, तीन सौ पैंसठ दिन आना मुश्किल है, लेकिन इस मुश्किल काम, काम, मुश्किल काम को अगर आपने कर डाला तो चमत्कार हो जाएगा। मुश्किल होता है, मैं नहीं कह रहा हूँ मुश्किल नहीं है। रात को नौ बजे आना मुश्किल है, इस टाइम बहुत सारे सीरियल चल रहे हैं, एक से एक सीरियल चल रहे होंगे, बिग बॉस भी चल रहा होगा, पता नहीं क्या क्या चल रहा है इस टाइम, है ना। इस टाइम ना जाने आपके घर में कौन सा रिश्तेदार आया पड़ा होगा, बड़ा मुश्किल लग रहा होगा कैसे छोड़े, कोई दोस्त बैठा होगा, कोई रिश्तेदार बैठा होगा, किसी का कभी जन्मदिन, कभी किसी का कुछ और दिन, कभी किसी और का कुछ और दिन, ये सब चल रहा है। इसलिए आपके लिए मुश्किल है। इस मुश्किल को ही अगर आपने साल, दो साल, तीन साल, चार साल, पांच साल अगर आपने इन सब चीजों से अपने आप को डिटैच कर लिया, आपके बिना लोगों की शादी हो जानी है, आपके बिना लोगों के जन्मदिन हो जाने हैं, आपके बिना ना जाने क्या क्या हो जाना है। अगर आज आपने ये सेक्रीफाइस कर लिया, हमेशा हमेशा के लिए जिंदगी बदल जाएगी। लेकिन आज अगर हम हर आदमी को चाहते हैं खुश करके रखें, खुश करके रखें, लेकिन हम जिंदगी भर खुश नहीं हो पाएंगे। क्योंकि जब आप लेफ्ट राइट होते हैं ना, चाहे एक दिन के लिए, दो दिन के लिए, पूरा माहौल, पूरा मोमेंटम डिस्टर्ब हो जाता है। क्योंकि फोकस एक ऐसी चीज है जिसको मैं बोलता हूँ चौथी आइटम है ये, चौथी आइटम। जब आप अकाउंटेबल होते हैं तो पांचवी आइटम बनती है, इसका नाम है फोकस। क्या आपकी फोकस बढ़ जाता है।
आप स्ट्रेटेजी बनाते हो, आप प्लानिंग करते हो। क्यों? आपको पता है अब मैंने फोकस कर रखा है जी, बिल्कुल। क्या फोकस किया है? गोल्ड लाइन जाना है। और जब गोल्ड लाइन चले गए तो क्या फोकस किया है कि गोल्ड लाइन बनाने, कितने बनाने हैं? अनलिमिटेड बनाने हैं। जितने ज्यादा बना लेंगे उतनी मजबूत हमारी बिल्डिंग बन जाएगी। फोकस करना कब बनेगा? जब आप बहुत सारी सेक्रीफाइस करते हो, बहुत सारी डिस्ट्रैक्शन को आप हटा देते हो अपनी जिंदगी से। जब आपकी डिस्ट्रैक्शन जो आपके फोकस को बांट देती है, कभी लेफ्ट कभी राइट, आप अपने काम से डीफोकस्ड हो जाते हैं। आपने देखा है कि फेसबुक में देखना, थोड़ी देर आपने फेसबुक में अपने सीनियर लीडर को देख रहे हो, आप सीनियर ने क्या पोस्ट डाली है, व्हाट्सएप में देखा आपने क्या क्या आज के पोस्ट आए, मेन मेन न्यूज आ गई, इंफॉर्मेशन मिल गई, ओके। ऐसे आपने मान लो कोई वीडियो यूट्यूब में गई है, पंद्रह मिनट आधा घंटा आपने उस पर दिया, सुन लिया, चार्जिंग हो गई, पूरे दिन की बैटरी चार्ज है, नो प्रॉब्लम। तो आपका फोकस का लेवल क्या होगा? नेक्स्ट लेवल हो जाएगा। आपकी एनर्जी का लेवल क्या हो जाएगा? जो पिछले कल मैं बोल रहा था, इस दुनिया में क्या बिकती है दोस्तों, इसको बोलते हैं एनर्जी। एनर्जी कब होती है? जब हम फोकस्ड होते हैं। आपने एक देखा है ना मैग्नीफाइंग ग्लास, बचपन में देखा होगा आपने, एक ग्लास होता है, ग्लास का टुकड़ा होता है जिसको मैग्नीफाइंग ग्लास बोलते हैं। उसको कहीं पे भी रख दो आप और हिलाते रहो तो कुछ नहीं होता है, लेकिन अगर उसको सनलाइट में फोकस कर दो दोस्तों कागज में आग लग जाती है। क्यों? क्योंकि फोकस हो गया है। आग लग सकती है लेकिन लगेगी तभी जब वो फोकस्ड होगा। जब तक वो डिस्ट्रैक्ट कर रहा है, लेफ्ट राइट कर रहा है, ध्यान इधर कभी इधर कभी इधर, कभी कुछ कभी कुछ कभी कुछ चल रहा है दिमाग में। जब आपने टारगेट बना लिया कि मुझे जो सपने देखे हैं, जो गोल देखे हैं, टारगेट बनाए हैं, लिखे हुए डायरी में, ऐसी जिंदगी होगी आज से साल, दो साल, तीन साल, चार साल, पांच साल के अंदर। अगर आपने लिखा ना साल, दो साल, तीन साल, चार साल, पांच साल में मैं अपनी जिंदगी ऐसी बनाऊंगा, आप आर्किटेक्ट हैं अपनी फ्यूचर के, आप आर्किटेक्ट हैं अपनी किस्मत के निर्माता। आर्किटेक्ट क्या होता है? जब बिल्डिंग बनाता है ना तो नक्शा बनता है, नक्शा बिल्डिंग का, कहाँ खिड़की लगेंगे, कहाँ दरवाजे लगेंगे, कहाँ क्या लगेगा, कहाँ क्या लगेगा, घर कैसा लगेगा। ये जो आर्किटेक्ट हैं, ये नक्शाकार हैं ना, पहले नक्शा बनाना पड़ेगा अपने सपनों का, अपने गोल का, टारगेट का, ड्रीम्स का। किसी को जरूरत नहीं पड़ेगी आपको मोटिवेट करना, आप सेल्फ मोटिवेट हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि आपकी स्ट्रांग कम्युनिकेशन है। क्यों? आप ऑनेस्ट हैं, आपके अंदर पैशन है। वाई? क्योंकि आपने नक्शा बना दिया है। देखिए, नक्शा पहले बनाना पड़ता है, उसके बाद उस पर काम किया जाता है, और फिर चिंता नहीं होती है कैसा बनाना, पिक्चर क्लियर है दिमाग में, राइट। तो IDNET System ने यही कमाल किया है। IDNET System का जो मेजर रहा है दोस्तों, वो एजुकेशन, ट्रेनिंग, मोटिवेशन और इंस्पिरेशन, ये चार हमारे हिस्से रहे हैं, education, training, motivation and inspiration. आज की ट्रेनिंग का हिस्सा क्या है? आपको जो है अपना कम्युनिकेशन स्ट्रॉन्ग करना है, आपको पैशनेट होना है, आपके अंदर ऑनेस्टी होनी चाहिए, आपके अंदर सेल्फ इंप्रूवमेंट करने का जज्बा होना चाहिए, आपको अप्रोचेबल होना है, एक्सेसिबल होना है, लोगों को लोग मिल सके आपसे, बात कर सकें आपसे। इतने बड़े चौधरी नहीं बनना है, मैं अपलाइन हूँ, सीनियर हूँ, मैं इतना बिजी रहता हूँ। अरे कितना ही बिजी हो, बच्चा अगर रो रहा है, दिक्कत में भी हो सकता है, तकलीफ में भी हो सकता है। कब पता चला, जब आपने पता किया तब तक तो कांड हो गया, क्या कर लोगे। अप्रोचेबल, इससे कॉन्फिडेंस बढ़ता है लोगों का, आपकी टीम का, या इस आदमी के साथ काम करने में फ्यूचर है। नहीं तो उनको लगता है पहले तो बड़ी बड़ी मीठी मीठी बातें करके जोड़ दिया, अब तो फोन भी नहीं उठाते मेरा, अब तो मिलना तो बहुत दूर की बात है। हेल्प एंड एक्सपेक्ट नथिंग। फिर मैंने कहा कि फोकस बना के चलिए, पांचवा पॉइंट आज का, फोकस, अकाउंटेबल होना है। और आज का छठवां पॉइंट है दोस्तों, that is called integrity. Integrity होती है दोस्तों आपकी, आपके ऊपर ना कोई आदमी आँख बंद करके विश्वास कर ले। क्या इतने विश्वसनीय हैं आप? अपने सीनियर के विश्वसनीय, अपनी टीम के विश्वसनीय, टियंस के विश्वसनीय, IDNET System के विश्वसनीय। Are you reliable? क्या आप विश्वास के पात्र हैं? क्या आपके ऊपर विश्वास किया जा सकता है? आपको फीलिंग होनी चाहिए कि यस, टियंस, आईडी नेट या मेरे मेंटर, गुरु, मेरी टीम मेरे ऊपर आँखें बंद करके विश्वास कर सकती है कि मैं कभी धोखा नहीं दूँगा, मैं कभी चीटिंग नहीं करूँगा, मैं गलत काम नहीं करूँगा। जितने भी लीडर्स हैं यहाँ पर या आपकी टीम होंगी, देखिए कोई चीटिंग तो नहीं कर रहा है, कोई गलत काम तो नहीं कर रहा है। बेशक आपका शॉर्ट टर्म में कुछ फायदा मिल जाएगा, लॉन्ग टर्म में आप बर्बाद हो जाएँगे। आप नहीं बर्बाद होंगे, आप टियंस के लिए भी कलंक हैं, कलंक। कोई भी गलत काम किया आपने, ये मान के चलना, अगर आप कितना पैसा कमा लो मिट्टी है, जब इज्जत नहीं है ना, और जब साथ में बैठने वाले दुनिया जब पता लग जाता है ना कि ये आदमी, आप देखो आज बड़े बड़े अरबों खरबोपति ना आज छुपे फिरे हैं बाहरले देशों में, क्यों? अरबों खरबोपति जो हजारों करोड़ रुपए का टैक्स दिया करते थे, दिया करते थे। लेकिन बाद में पता चला कि भैया दो नंबर का धंधा बहुत सारा था, कंपनियों की जो अकाउंट्स थे उनके लेफ्ट राइट किए, काम धंधे ऊपर नीचे किए, दो नंबर का। आपको पता है जेट एयरवेज का नाम सुना आपने? एयरलाइंस कंपनी थी, उसके मालिक जो है जेल में इस टाइम, कितनी बड़ी, नरेश गोयल उनका नाम था। बुढ़ापा है, बुढ़ापे में क्यों? क्योंकि उनके पास जो पैसा फंडिंग था ना, फंडिंग उन्होंने आतंकवादियों से पैसा लिया हुआ था, टेररिस्ट का उसमें पैसा लगा हुआ था। सोचो इस देश में जेट एयरवेज का मतलब होता था, बड़े प्राउड फील करता था इंसान, मैं जेट से जा रहा हूँ भाई साहब, जेट से। एग्जाम्पल दिया मैंने बहुत सारी, मतलब मनी इज नॉट एवरीथिंग. पैसा कहते हैं ना कि खुदा नहीं है, ये बात अलग है, खुदा से कम भी नहीं है, बट खुदा तो नहीं है। Money is not everything, money is big thing, it is not everything. हमें कमाना है ऑनेस्टी से, हमें कमाना इंटीग्रिटी से, लोग आपके ऊपर आंख बंद करके विश्वास कर सकते। कामयाबी की ये जड़ें हैं दोस्तों, ये लीडरशिप की जड़ें हैं, जड़ें। इसके बाद बात करें हम कि आपको इंटीग्रिटी की बात करूं मैं आपसे, आप जैसे जैसे ग्रो करते हैं इस बिजनेस में, आप अपने आप को महसूस करते हो कि यस मैं पहले से अच्छा हो गया हूं, मेरे को बोलना आ गया है, मुझे बातें करनी आ गई है, मेरा जुनून बढ़ रहा है। और धीरे धीरे आपके पॉकेट भी बढ़ने शुरू हो जाते हैं, पॉकेट में पैसे आने शुरू हो जाते हैं, मजा आना शुरू होता है। आपके घर में एसी नहीं था ना, एसी लग जाते हैं गर्मियों में। आपके घर में गाड़ी नहीं थी, गाड़ी आ जाती है। आपके अकाउंट में अकाउंट ही नहीं थे, अकाउंट खुलने शुरू हो जाते हैं, अकाउंट में फिर पैसे जमा होने शुरू हो जाते हैं, लाइफस्टाइल बदलने शुरू हो जाती है। वाई? क्योंकि ये प्रोसेस है, ये एक दिन का प्रोसेस नहीं है। लेकिन होगा किसका? जिनको, जिन्होंने ये क्वालिटीज को मेंटेन किया हुआ है। मैं जब इस बिजनेस में आया था, आज से टियांस की बात कर रहा हूं मैं, 22 साल पहले, तो पिक्चर बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर थी। वाई? क्योंकि हर चीज ना खुद करके देखो जरूरी नहीं है। भाई होता है ना, स्वर्ग जाना है, स्वर्ग देखना है, स्वर्ग कैसा होता है तो कैसे देख सकते हो आप? स्वर्ग तो देखने का एक ही तरीका है दोस्तों, मर के ही देखा जाता है स्वर्ग कैसा होता है, राइट? कोई मरना चाहेगा स्वर्ग देखने के लिए? नहीं। स्वर्ग देखना तो चाहते हैं लेकिन मरना नहीं चाहते हैं। और दिक्कत यही है कि मरे बिना आप देख नहीं सकते हो। कहने का मतलब है कि ऐसा भी नहीं है बिना मरे भी स्वर्ग देखा जा सकता है। अब आप सोचोगे कैसे?
देखिए, मरने के बाद में स्वर्ग कैसा होता है ये तो नहीं पता, होता है कि नहीं होता ये भी नहीं पता, लेकिन जीते जी स्वर्ग होता है कब? जब एक आपने सुना होगा कि वो कहते हैं ना, पहला सुख निरोगी काया, पहला सुख निरोगी काया, दूजा सुख घर बिच माया, तीजा सुख सतवंती नारी, और चौथ नारी या नारा जो भी बोलो आप, है ना, पति या पत्नी, और चौथा सुख पुत्र आज्ञाकारी। जिस इंसान की जिंदगी में चार काम हैं, स्वर्ग इधर ही है। मैं अपनी हैसियत, अपनी औकात, अपनी नॉलेज, अपनी जिंदगी के अनुभव के आधार पर कह रहा हूं। डिस्क्लेमर ये है कि भाई जरूरी नहीं है आप मेरी बात से सहमत हो, लेकिन अगर सहमत हो तो इसका मतलब मामला आपका और हमारा एक जैसा ही है। इस बिजनेस में जो सातवीं बात है वो है आपको टीम को बिल्ड करना है, टीम बिल्ड करना है। और टीम बिल्ड करना ऐसा होता है जैसे मक्खन निकालते हैं ना, मक्खन, जिन लोगों ने मक्खन निकाला होगा दूध में से, मैं उनसे पूछता हूं, उनको पता होगा कितने दूध से कितना मक्खन निकलता है। सारा दूध मक्खन तो नहीं बन जाता ना, वो जब मथते हो तो उसमें से कुछ मक्खन निकलता। ये जो हम लोगों से मिल रहे हैं ना, डेली मिल रहे हैं, प्लान दिखा रहे हैं, डेमो दे रहे हैं, कोई जुड़ रहा है, कोई किस चक्कर में जुड़ रहा है, कोई किस चक्कर में जुड़ रहा है, कोई किस चक्कर में जुड़ रहा है। जुड़ जड़ाने के बाद में महीना, दो महीना, छह महीना, साल बाद क्या होता है, थोड़ा सा मक्खन निकलता है। कुछ लोग अपने को मिल जाते हैं अपने मतलब के, अपने जैसे पागल, दीवाने, पैशनेट, बोला भाई साहब जिंदगी कुछ कर गुजरेंगे, ऐसे नहीं जाएंगे इस दुनिया से। ऐसे हर साल करते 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 चीजें, फिर लोग अचंबा होते, यार हमने तो सोचा नहीं था, तुम तो कर गए, हमें तो नहीं लगता था तुम कर सकते हो, ऐसा क्या हुआ? ऐसा ये हुआ क्योंकि आपने टीम को बिल्ड करने के प्रोसेस को महसूस किया है। आपको पता लग गया कि हर आदमी लीडर नहीं है। सबसे पहले क्वेश्चन मार्क तो खुद पे है कि मैं भी हूं कि नहीं हूं, क्योंकि मेरे होने के पीछे भी ये साइन है। आठ क्वालिटी जो बताई मैंने। लीडर वही होगा जो लीड करेगा, और लीड करने के लिए चाहिए टीम, दूसरों की टीम है ना। पड़ोसी के बच्चे अंकल ही बोल सकते हैं, पापा नहीं बोलेंगे। अपने बच्चे होंगे तो वही पापा जी बोलेंगे। और आप बेटा जी बोलते बड़ा अच्छा लगता, बच्चा है ना, बेटा हो बेटी हो अलग बात है, बच्चे की बात कर रहा हूं मैं। तो अपने प्यारे प्यारे बच्चे होंगे इस बिजनेस में तो बहुत प्यार करोगे आप। और कुछ लोग किसी और के बच्चों को भी अपना बच्चे बनाने की जो कोशिश करते हैं उनको मैं बताना चाहूंगा, ये सही नहीं है, ये सही नहीं है। क्योंकि मैंने शुरू में कहा था कि एक आदत है, जिस चीज की आदत पड़ गई ना, या तो वो ऊपर ले जाएगी या नीचे ले जाएगी। आप ये आपको देखना कि आप आदत ऊपर ले जाने वाली आदत है या आपको नीचे ले जाने वाली है, क्योंकि पता सबको होता है, ऐसा नहीं पता नहीं होता है, लेकिन जब इंसान को लगता है ना नहीं नहीं बाद में ठीक हो जाएगा, कभी नहीं होता ठीक। जब गाड़ी हाईवे से नीचे उतर गई ना, फिर ऊपर चढ़ने के लिए बड़ी दिक्कत। टीम बनाइए, अपनी बनाइए, अपनी टीम के साथ काम करिए। टियांस में कोई भी इंसान कहीं पर भी जुड़ा है, किसी की भी टीम में जुड़ा हुआ है, गलती से भी जिंदगी में अपने साथ जोड़ने की कोशिश नहीं करनी। ये गुनाह है, ये पाप है, यह महापाप है। और किसी को कोई अधिकार नहीं है किसी की टीम को बरगलाए, नेगेटिव करे, या फिर उसके साथ में कुछ ऐसी सेटिंग बिठाए। किसी ने बच्चे को पैदा किया, उस माँ ने उसको पाला पोसा, बड़ा किया, पढ़ाया लिखाया, और अचानक पता चला झटके में आप ले गए। वो जो अपने माँ बाप का नहीं हुआ ना, मैं उसकी भी बता रहा हूं, वो तुम्हारा भी नहीं होने वाला है। जो लीडर आज आपके साथ है और कल को चला गया किसी और के साथ में, उसकी तो पक्की गारंटी है वो उसके साथ भी नहीं है। आपको तो जो धोखा दिया होगा फिर भी दया कर लेगा, आपके साथ जो धोखा होना ना तो कम वाला होना है, वो उसकी तो बैंड बजा के निकलेगा पतली गली से। और फिर मेरे को याद करोगे आप, भाई साहब ट्रेनिंग तो हुई थी एक दिन रात को, ठीक है, ये नहीं पता था कि इसका पता आज चलेगा, एक साल बाद, दो साल बाद, पांच साल बाद, भगवान करे कभी ना ऐसा अनुभव हो आपको, मैं तो ये दुआ करूंगा आपके लिए। लेकिन मेरा बाईस साल का अनुभव यह है, जिसमें कहता भी हूं ना, अगर सब कुछ ठीक ठाक ही चल रहा होता तो आज मेरे नीचे पता नहीं कितने DIRECTOR होते और मैं पता नहीं कहाँ होता। बट अपने साथ तो ना जाने कितनी बार हुआ, लेकिन हम भी जिद्दी बालक थे। मैं कहा कोई बात नहीं है ना, कोई बात नहीं, मारने वाले से बचाने वाला बड़ा होता है, ऐसा फील किया और आपके सामने रिजल्ट है। इसलिए आप हमेशा, अगर आपके साथ कुछ ऐसा हो भी रहा होगा ना कभी, घबराना मत। पहले तो करने वाले के लिए कह रहा हूं गलत काम है, पाप है, महापाप है।
लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो करेंगे फिर भी, इनको कितना ही समझा दो भाई साहब नर्क मिलेगा, मर जाओगे, पता नहीं क्या क्या होगा, बोला ना ना हम तो करेंगे भाई, वो तो ऐसे हो गए। अब आप सोच रहे हो कि हमारा क्या होगा सर, अगर हमारे साथ ऐसा हो रहा होगा तो हमारा क्या होगा। तो मैं आपको बताना चाहता हूं, चिंता ना करें। जहां खुद का कंट्रोल ना हो ना, फिर जो ऊपर बैठा है ना कोई सुप्रीम पावर ताकत, फिर वो अपने आप करता है जो भी करना उसको। क्योंकि आपको उस टाइम ये बोलना है भाई मेरे बस का तो है नहीं, अब आप देख लेना, है ना। और अपना दिमाग खराब नहीं करना है कि जो था नहीं वो चला गया, और हम में दम है ना, ऐसे छत्तीस सौ पैदा करेंगे और क्या दिक्कत, कोई टेंशन नहीं लेने की है। ये मैं इसलिए बोल रहा हूं कि कई लोग बोलेंगे सर ऐसा तो अनुभव अभी आया नहीं है। अरे एडवांस क्लास चल रही है आईडी नेट की, आप बहुत खुश नसीब हो कि आपको पहले पता चल रहा है। अच्छा इधर भी ऐसा होता है इस बिजनेस में, मैं बोलता हूं दुनिया का कोई धंधा कर लो आप, कहीं आप जाके नौकरी कर लो, ऐसा नहीं होता है, इससे भी घटिया होता है। अब वो अनुभव मेरे पास है नहीं तो मैं कैसे बताऊं, मैं अपना बता सकता हूं। मैंने पहले कहा आपको कि जरूरी नहीं आप मेरे से सहमत हो, लेकिन मेरा जो खुद का अनुभव है बाईस सालों का, मैं ज्यादा तो नहीं बोलता हूँ, दो चार पांच करोड़ रुपए महीने तो मैं कमा रहा होता आज, अगर सब कुछ ठीक ठाक चला होता, अगर लोगों ने मेरी लंगड़ी ना मारी होती, मेरी टीमों को बर्बाद ना किया होता, खराब ना किया होता। बट मैं कहता हूं जो भी हुआ, ऊपर वाले ने जितनी हमें हजम हो सकती थी भगवान ने उसी हिसाब से दिया। क्या पता ज्यादा दे देता तब भी उड़ जाते हम हवा में, है ना, कहीं ना कहीं। हमें ये लगता है कि अगर जितना दिया है हमारी औकात से तो लाखों गुना ज्यादा है, बट जितना दिया जो लगता ना इतना मिल सकता था, अरे अच्छा हुआ नहीं मिला, पता नहीं हमारा दिमाग खराब हो जाता। तो जितना दिया इतना दिया कि आपके बीच में बैठकर डेली आ जाते हैं। लोग सोचते हैं भाई साहब खाली पीली बैठे हैं, इनके पास कोई काम नहीं है क्या, ये तो डेली आ जाते हैं, है ना। देखो खाली पीली बैठ के अगर बढ़िया छपाई हो रही है ना, तो मैं बोलता कर लेनी चाहिए, है ना। बस यही काम करने के अगर आपको लाखों करोड़ रुपए मिल सकते हैं तो कर लेना चाहिए, क्या दिक्कत है। वैसे भी तो बैठ के टाइम पास ही होने वाला है, इधर उधर की करने से अगर चुपचाप बैठ जाओ, है ना। जैसे भगवान की पूजा करते हैं सुबह शाम, भगवान मिले ना मिले, दिखे ना दिखे, मुलाकात हो ना हो, भगवान सुने ना सुने, भाई हम तो अपनी पूजा करेंगे, है ना, हमें तो करनी है अपनी भक्ति भाई। ये सोच के कि क्या पता किसी दिन खुश होके बड़ा पार कर दे। सेम अपना इधर है, अपनी ट्रेनिंग एक जगह फोकस करना है, एक जगह रहना है, टीम बिल्ड करने के लिए। ये क्या कह रहे, ये सारा का सारा प्रोग्राम किसके लिए है? टीम को बिल्ड करने के लिए। अगर ये टीम नहीं होती, आपकी टीम नहीं होगी तो आप कभी ऊपर नहीं जा सकते हैं। टीम बिल्ड करने की ही क्वालिटी लीडरशिप कहते हैं। आप लीडर हो कब हो? जब आपने लीड करने के लिए अपनी टीम खड़ी की है और फिर उन टीमों को इंस्पायर कर रहे हो, आप डेमोन्स्ट्रेट कर रहे हो अपनी मेहनत से, अपने काम से, अपने एक्शन से।
लास्ट और नॉट लिस्ट, स्पेशली मैं डायरेक्ट सेलिंग की बात करूं, दैट इज कॉल्ड डुप्लीकेशन। इस बिजनेस में, ये बिजनेस डुप्लीकेशन का है। इस बिजनेस में नकल बहुत अच्छा काम करती है। नकल के बारे में पिछले कल बहुत भाषण दिया था मैंने, 10-15 मिनट का। एनर्जी का बड़ा जबरदस्त रोल है, एनर्जी खेल करती है। आपकी जो सक्सेस की स्टोरी है, आपकी जो स्टोरी है वो बिकती है। उस स्टोरी के अंदर एनर्जी होनी चाहिए। खुद खाया है, खुद कमाया है, खुद विदेश घूम रहे हो, लाखों रुपए आ रहे हैं, या तो उसकी एनर्जी होनी चाहिए, नहीं तो बोला भाई साहब अभी तो ना गए ना कुछ हुआ, कोई बात नहीं, बोरो करो। बोरो, बोरो मतलब होता है उधार लो। उधार किसकी? जिनका हो रहा है उनका महिमा मंडल कर लो। ये वनीता जी ऐसे, प्रवीणा जी ऐसे, योगराज सर ऐसे, डॉक्टर अमरीश कुमार पंचाल सर, कर लो, क्या दिक्कत है। दो चार पांच लोगों की कहानी आपने बताई और बता दिया कि मेरी फीलिंग ऐसी है, इनके साथ में रह के सड्डा भी बड़ा पार हो जाना है, हो गया काम। डुप्लीकेशन वही चीजें होंगी। अगर जो आप कर रहे हो ना, अगर वो लगता है ना आपको डुप्लीकेट नहीं हो सकता है, तो इसका मतलब आप टियांस नहीं कर रहे हो, इसका मतलब आप नेटवर्क मार्केटिंग बिजनेस नहीं कर रहे हो। जो चीज डुप्लीकेटेबल है उसी का नाम टियांस है, उसी का नाम नेटवर्क मार्केटिंग इंडस्ट्री है। क्योंकि इस बिजनेस में वही चीजें काम करेंगी जो डुप्लीकेट हो सकती हैं। तो डुप्लीकेट क्या एनर्जी होती है, स्टोरीज होती हैं, story tell, fact tell, story sell. इस दुनिया में स्टोरियां बिकती हैं। जब कोई बोलता है ना कि आपके पड़ोसी ने ये टीवी लिया है, ये फ्रिज लिया है, ये गाड़ी ली है, तो आपका मन करता है कि नहीं करता है? हम भी लेंगे, करता है ना। और हैसियत हो तो और ज्यादा करता है, टक्कर मारता है दिल, अरे अच्छा हम भी लेंगे। क्यों? हर चीज में ऐसा होता है। तो डुप्लीकेशन दोस्तों अपने हर एक्शन में, हर अपने कर्म में, अपनी हर गतिविधियों में, एक्टिविटीज में याद रखना है कि जो मैं कर रहा हूं ना, ये डुप्लीकेटेबल है या नहीं। जवाब मिलेगा यस, तो समझ लो आपने लीडर वाला काम कर डाला है। इसके अलावा बहुत सारी चीजें और भी है, लेकिन क्योंकि टाइम की नज़ाकत होती है इसीलिए हमने रखा था आठ ही पॉइंट। ये आठ पॉइंट पे गौर कर लो। फिलहाल मैं ज्यादा नहीं बोलता हूं, लगभग लगभग तीस चालीस, बहुत ऊपर ले लें, इक्यावन अच्छा नंबर है ना, इक्यावन का शगन होता है ना। इक्यावन पॉइंट नोट कर लो आप।
कोई ज्यादा अगर हमारी तरह पागल है तो 101 लिख लो, 101 का शगन भी अच्छा होता है। 51 या 101 पॉइंट लिख लो डायरी में, ये बोला था, ये बोला था, ये बोला, बस उसकी माला जपते रहो, मतलब पढ़ते रहो, फील करते रहो, मैं ये कर रहा हूं, ऐसे कर रहा हूं कि नहीं कर रहा हूं, ऐसा बोला गया है, ऐसा बोला गया। ये क्या है, इसको बोलते हैं रोड मैप। आपको एक रोड मैप मिल गया है करने के लिए, बनने के लिए, चलने के लिए। मैं महसूस करता हूं पीछे मुड़कर, घूम फिर के मैंने वही काम किए हैं पिछले 22 सालों में, उन्हीं चीजों को मैंने स्पीच दी है, ट्रेनिंग दी है। आप पिछले अगर 2-4 साल से देख रहे होंगे, सुन रहे होंगे, तो आप महसूस करते होंगे कि घूम फिर के सर यही बातें बोलते हैं। क्यों बोलते हैं? इसके अलावा कोई जरूरत नहीं है, इसी में ही चमत्कार है। इस उम्मीद के साथ इस तरह की ट्रेनिंग जब हो, उसको आप सुने, लिखें और फिर पढ़ें, क्योंकि लिखने के बाद अगर आपने 2-4 बार पढ़ा नहीं तो फिर वो भूल जाओगे आप। अब आपने जो डॉक्टर भी बोलता है ना, 3 दिन तक दवाई लेनी है तभी बुखार उतरेगा। कई बार तो बुखार एक ही दिन में उतर जाता है। हमें भी लगता है यार क्या जरूरत है खाने की, नहीं भाई साहब, नहीं खाओगे तो तीसरे दिन हो जाएगा फिर बुखार। हाँ नहीं हो तो नहीं हो, लेकिन हो जाता है। ऐसे ही अगर आपने आज लिख लिया, पढ़ लिया, हो सकता है याद रहे, लेकिन ये भी तो हो सकता है कि ना रहे। इसलिए कम से कम आज तो आपने पढ़ा, सुना, लिखा, एक दिन और पढ़ लेना, देख लेना, दिन में जब भी मौका मिले, कल शाम तक, फिर एक आधा दिन और देख लेना, एकदम आपके अंदर घुस जाएगा। जहां कोई बात होगी तो आपके मुंह से निकलेगा और सामने वाला हैरान होगा और बोलेगा क्या बात है भाई साहब, आपने तो क्या बात कर दी। ये है इस बिजनेस की शक्ति, इस बिजनेस की ताकत। आज से 22 साल पहले इस जर्नी में जब मैं शुरू हुआ था तो मुझे नहीं पता था ऐसे ऐसे होता है, बट जैसे करते चले गए, करते चले गए, करते चले गए, तो बहुत सारी चीजें जो लगती थी वो है नहीं उसका काम, उनको हमने हटा दिया अपने सिलेबस, है ना। लेकिन जो मुझे लगा ना कि यार अपने सिलेबस में ये तो होना ही चाहिए, इससे अपना काम बढ़िया होगा, मैंने अपने सिलेबस के अंदर डाला है। मतलब मैंने अपने जीवन में भी डाला है, और जब भी मौका, जहां भी मौका मुझे मिलता है, उन्हीं चीजों को मैं घुमाता रहता हूँ, है ना। घूम फिर के वही बातें होती हैं। बट अगर आपको पता होंगी ना ये वा-, वाली बातें हैं, तो आपके पास माला है, ये वाली माला, ये बटन, ये क्या बोलते हैं मनका, एक मनका, दो मनका, इक्यावन मनके हैं या 101 मनके हैं, बस। अब जिसके पास वो मनका ही नहीं है, पता ही नहीं है, तो क्या होगा? आप दुनिया भर की ट्रेनिंग ले लोगे, बड़ी बड़ी डिग्रियां लेके बैठे हैं, लेकिन धूल फांक रहे हैं भाई साहब। बड़ा दुख होता है जब मैं अच्छे अच्छे टैलेंटेड लोगों को, जीनियस लोगों को, जिनके आगे ना मुझे ऐसा लगता है मैं अपने आप को बोना समझता हूँ, बोना, ऐसा लगता है मैं इनके आगे तो पानी नहीं भर सकता हूँ मैं। जब मैं ऐसे लोगों को देखता हूँ ना, स्थितियों को देखता हूं तो मुझे लगता है टैलेंट का, जीनियस का, डिग्रियों का, ज्यादा अकल का कोई लेना देना नहीं है जी कामयाबी के साथ। अगर आप सही ट्रैक में हो और जो बताया गया उस ट्रैक में चलने के लिए उसको आप फॉलो कर रहे हो, एड़े बन के पेड़े खा सकते हो। आज के लिए इतना ही। तहे दिल से शुक्रिया ईश्वर का, उनके आशीर्वाद से हो रहा है जो भी हो रहा है, नंबर वन। नंबर टू, अपने परिवार के प्यार से और आशीर्वाद से हो रहा है। नंबर तीन, चेयरमैन ली सर का ब्लेसिंग है, इतनी अच्छी कंपनी उन्होंने बनाई और आज हम आप लोग मिलकर वहां पे हवाई जहाज उड़ा रहे हैं अपना जिंदगी का, कैरियर का। और फिर सबसे बड़ा थैंक यू आप सबका, स्पेशली आपका, आपने हमारी ज़िंदगी बदल दी। और जब आप में ये शक्ति है, ताकत है कि आप दूसरे की ज़िंदगी बदल सकते हो, तो क्या आप अपनी नहीं बदल सकते हो? आप अपनी भी बदल सकते हो। तो उसी के लिए आपके लिए बहुत सारी शुभकामनाएं, दुआएं कि आप बड़े बड़े सपने देखो, क्योंकि ताकत बड़े सपनों में ही है। छोटे मोटे सपने तो वैसे ही नौकरी कर लो तो पूरे हो जाएंगे, छोटा मोटा काम कर लो तो पूरे हो जाएंगे। बड़े बड़े सपने पूरे पूरे करने के लिए टियांस चाहिए। तो लिख लो बड़े सपने, डिजाइन बना लो, नक्शा बना लो और उस नक्शे को ही से हमने अचीव करना है। ये दुआएं आपके लिए और मैजिकल मंत्र इसके लिए है। मुझे इस बात की बड़ी खुशी होती है दोस्तों कि लोग लीडर्स सेल्फ डिपेंड हो जाते हैं। जैसे होता है ना, बच्चा बड़ा हो जाता है तो हमेशा माँ बाप के साथ नहीं रहता है। जब थोड़ा बच्चा बड़ा हो जाता है तो क्या होता है, वो वो सेल्फ डिपेंड होता है। बोला अब मुझे मम्मी पापा की जरूरत नहीं है, मैं मम्मी पापा के बिना भी अपनी दुनिया बसा सकता हूँ, चला सकता हूँ, है ना। तो जब जो बच्चे बड़े हो गए हैं ना, मेरी उनके लिए ये दुआ रहती है कि बस ऐसे आप फलो फूलो मौज लो, राइट, क्योंकि आप बड़े हो गए हो। तो बड़े बच्चों के लिए हमेशा ऐसी दुआ है। मैं जो बच्चे हम हमारे पास आते हैं ना कि सब चलो कुछ सीख लेंगे यहाँ पर, उनके लिए हम हैं यहाँ पर। और जो बच्चे बड़े हो गए हैं, जो सेल्फ डिपेंड हैं, अपने दम पे बढ़िया कर रहे हैं, उनके लिए तो हमेशा आशीर्वाद भी है, दुआएं भी है, ऐसे फलो फूलो मौज लो, राइट। तो जो मैजिकल मंत्र हैं इस बात के लिए हैं कि टियांस में एक मैजिक है और IDNET System उसको सपोर्ट कर रहा है। तो हेलो टियांस हेलो एआई, टियांस ने हमारे चेयरमैन सर ने लिखा है हेलो टियांस हेलो एआई, मतलब हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो आज की दुनिया की नई एक चीज़ है उसमें आ गए हैं, हम उसको अडॉप्ट कर रहे हैं। इसलिए हेलो टियांस हेलो एआई ये ताज़ा ताज़ा है, ये पिछले दो चार छः महीने का। बट हमारा जो बेटर टियांस बेटर लाइफ ये बहुत पुराना है, जब से टियांस चल रही है। तो टियांस को बेटर करना है क्योंकि लाइफ को बेटर करना है। तो better Tiens better life. I love Tiens, जिससे आप प्यार करते हो आप उसके साथ गद्दारी नहीं करते हो, अगर करोगे तो भुगतना पड़ेगा, है ना। I love Tiens, Tiens ने जो कहा ना कि ऐसे काम करना है, रूल रेगुलेशन टियांस के हैं, कोड ऑफ एथिक्स हैं, उसको फॉलो कीजिए।
शॉर्ट टर्म कुछ नहीं है, मेहनत हर जगह करनी पड़ेगी, शॉर्टकट नहीं करने। तो I love Tiens, I love IDNet system. System आप और हमने बनाया है, कोई सिस्टम अलग चीज़ नहीं है। हम हैं तो सिस्टम है, हम हैं तो टियांस है, तो टियांस भी आप और हम सबसे है। IDNet System भी ऐसे बना है। I love Tiens, I love IDNet system, I am a diamond. ये है दोस्तों अपने प्रति फीलिंग्स, ऑलवेज एक डायमंड की तरह आप लीडर हैं। And we all are diamond. हमें रिस्पेक्ट करना है कि हर आदमी इस दुनिया में डायमंड है, अगर उसको मौका मिल जाए, उसको तराशा जाए तो चमक सकता है। तो go gold lion everyone soon. ID net में ही बोला जाता है ये नारा, और कोई जगह नहीं बोला जाता है। लिख लेना, कुछ चीजें ऐसी होती है जो आईडी नेट में बोली जाती है। गो गोल्ड लायन बहुत साइकोलॉजिकल चीज है ये, जिनको पता है उनको पता है, या जिन्होंने इसको डिजाइन किया उनको पता है। गो गोल्ड लायन ही क्यों, go star gold lion, go director, go SDD क्यों नहीं? क्योंकि गोल्ड लायन अचीवेबल है, स्पेसिफिक है टारगेट। गोल्ड लायन ऐसा लेवल है जहां पे एक आम आदमी की जिंदगी सुपर जिंदगी बन जाती है, और जब उसकी सुपर जिंदगी बनती है तो ना जाने कितने लोग उससे इंस्पायर होके आगे बढ़ते हैं। जल्दी अचीव करने का लेवल है ये। दो से तीन साल में आप गोल्ड लायन बन सकते हैं अगर आप ईमानदारी से काम करें। जो आज लीडरशिप की बातें की हमने, दो से तीन साल मैक्सिमम। तो मैं जानता हूं कि अगले दो तीन सालों में बहुत सारे गोल्ड लायन यहाँ आ रहे हैं, क्योंकि वो लोग लगे हैं। गो गोल्ड लायन एवरीवन सुन। और अभी क्या है, हम सब डिस्कस करते हैं, चलो गोवा, क्योंकि गोवा का टारगेट सामने, चलो अबू धाबी दुबई, और जाना तो गोल्ड लायन है, राइट। और अभी आपके पास सौ बीवी में इनाम दिया है कंपनी ने, सौ बीवी का बिजनेस करो, दो सौ बीवी का करो, चार सौ बीवी का करो। अगर आपने आठ सौ बीवी का जोड़ दिया दो डायरेक्ट, तो आपको अलग से breast multi functional head massager मिल रहा है। मतलब अगर आपने अपनी आईडी में, चाहे आप नए लीडर हैं या पुराने लीडर हैं, सौ बीवी में भी माल मिलेगा गिफ्ट में अलग से, ब्रॉन्ज में भी, सिल्वर में भी और गोल्ड में भी। अगर आपने दो गोल्ड कर दिए, मतलब आठ सौ बीवी कर दिया, तो भी आपको एक शानदार मल्टी फंक्शनल हेड मसाजर मिलने वाला है। तो कंपनी ने पूरा पैकेज दे दिया है। और ये महीना क्या है दोस्तों, गोवा की क्लोजिंग है। इस महीने गोवा की पॉलिसी क्लोज हो जाएगी।
और गोवा की पॉलिसी कंपनी ने इसलिए दी थी कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग दुबई जाएं, राइट। तो आप दुबई दो इसको गोवा को हिट कीजिए, बहुत ज़रूरी है। तो इस महीने आप फिर दोबारा पिछले महीने से भी ज़्यादा बिजनेस करने वाले हैं, क्योंकि आपको कहाँ जाना है, गोवा। इस बारी इस महीने में जो है बीसीएम से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट महीना है ये। पिछले महीने तो बीसीएम के पीछे भाग रहे थे हम, बीसीएम बीसीएम। अब की बारी बीसीएम नहीं है, बट अब की बारी गोवा है। तो ये उम्मीद है कि आपके लिए लोगों को जिनको जोड़ना है ना, उनको क्या मिलने वाला है, इस पे फोकस करना है। आपको तो गोवा मिलने वाला है, और गोवा हो गया तो फिर दुबई और अबू धाबी भी मिलने वाला है, राइट। तो मैं उम्मीद करता हूं कि जैसे मैंने कहा कि मैंने 22 साल में लगभग पहले 15 साल मेरी जिंदगी के ऐसे जब कभी टियांस ने कभी ऑफर नहीं दिया, ना ऑफर देती थी। हमने जो बिजनेस खड़ा किया वो बिना ऑफर के खड़ा किया। आज आप बहुत लकी हैं, कंपनी हर महीने कुछ ना कुछ दे रही है। देखो पिछले महीने जो चूक गए, अब इस महीने बीसीएम नहीं है, और मुझे नहीं लगता अगले छः महीने साल, राइट। बाकी दुआ करो बीच में फिर मिल जाए, है ना, तो मजा आएगा। तो मैं भी ये दुआ कर रहा हूँ आपके लिए, बस कंपनी साल में एक बार ना करे, दो बार करे तो और अच्छा, और तीन या चार हो गया तो बल्ले बल्ले, राइट। दुआ करने में क्या जा रहा है, सोचो तो अच्छा ही सोचो ना, सोचो तो बड़ा ही सोचो ना, right. The magic of big thinking. तो आज के लिए इतना ही, तहे दिल से शुक्रिया आप सबने इस प्रोग्राम को अटेंड किया। आज का सेशन पूरा ट्रेनिंग के लिए डेडिकेटेड था। अब हम कल शाम को कितने बजे मिलेंगे? आठ बजकर पचपन मिनट। आज मैं आपको शाबाशी भी दूंगा और मैं तारीफ करूंगा आपकी। आज आप नौ बजे के आसपास में धड़ाधड़ एंट्री आ गई थी। नौ बज के पाँच मिनट और दस मिनट पे आप बहुत सारे लीडर्स पहुंच चुके थे। और आज आपको ये भी पता था कि शायद ट्रेनिंग जल्दी शुरू हो जाएगी, लेकिन मैंने सोचा कोई बात नहीं, हम साढ़े नौ शुरू करते थे थोड़ा सा आज। क्यों? क्योंकि कुछ लोगों को पता नहीं है, कुछ लोग थोड़े आदत से हैं, कोई बात नहीं। अब धीरे धीरे गाड़ी को लाइन में लाने की कोशिश करेंगे हम सब लोग मिलकर, और एक दूसरे को बेटर करना है, एक दूसरे को इम्प्रूव करना है। एंड I hope आप में से सभी लीडर हमारे साथ होंगे गोवा में, आप होंगे हमारे साथ में अबू धाबी दुबई में, और आप सब बनने वाले हैं टियांस के सुपरस्टार गोल्ड लाइन, और आपकी जिंदगी बदलने वाली है। पूरे देश में हम मिलकर झंडे गाड़ेंगे, देश के हर स्टेट में बड़े बड़े इवेंट होंगे जहां आपकी टीमें बैठी होंगी और बड़े बड़े स्टेडियम जो है आपके नाम के भरे हुए होंगे। तो once again thank you very much being with me, being with us till now today. अब मैं आपको अनम्यूट करता हूं आपके मैजिकल मंत्र के लिए। ठीक आठ बजकर पचपन मिनट पर कल मिलेंगे एक और ट्रेनिंग के साथ में और एक और टॉपिक के साथ। ये रहे आप और ये रहे आपके magical mantras. Over to you.
Hello Tiens, hello AI,
Hello,
Hello Tiens, hello AI, better Tiens, better life, I love Tiens, I love IDNET System, I am a
better Tiens, better life, I love Tiens, I love I love
Hello
diamond, be diamond.
I love IDNET System.
Hello Goa,
Bye bye.
Dubai, Abu Dhabi, जाना तो गोल्ड लाइन है।
Thank you so much. Mama ji bye.
Bye bye everyone.
Better life, better
Good night everyone, thank you very much.
Good Line पक्का।
Bye.
Bye bye.